हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। और आज हम देखने वाले हैं छत्तीसगढ़ की मिट्टियाँ। तो छत्तीसगढ़ में मुख्य रूप से पांच प्रकार की मिट्टी पाई जाती हैं। आप देख पा रहे हैं यहाँ पे लाल पीली मिट्टी, लेटेराइट मिट्टी, काली मिट्टी, लाल बलुई मिट्टी और लाल दोमट मिट्टी। अगर लेटेराइट की बात करें तो ये आप देख पा रहे हैं ऊपर की साइड में है। और छत्तीसगढ़ में सबसे अधिक है लाल पीली मिट्टी, ये वाला जो सिंबल देख पा रहे हैं आप, ये पूरा मैदानी इलाका से लेकर ऊपर तक। उसके बाद लेटेराइट मिट्टी जो है इधर जशपुर क्षेत्र में आपको मिलेगा, इधर चिल्फी घाटी कवर्धा क्षेत्र में। और काली मिट्टी की बात करें तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मैदानी इलाका में। और इधर है लाल बलुई मिट्टी जो कि बस्तर संभाग पूरा लाल बलुई मिट्टी से घिरा है। और लाल दोमट मिट्टी ये दंतेवाड़ा और सुकमा के आसपास आपको देखने को मिलेगा। चलिए जानते हैं पूरा डिटेल इसके बारे में और कौन-कौन से क्वेश्चन आते हैं। अक्सर छत्तीसगढ़ व्यापम और पीएससी में इसके विस्तार, इसके प्रकार को पूछा जाता है और इसके स्थानीय नामों को पूछा जाता है। कौन-कौन से फसल इसमें उगाए जाते हैं, कौन-कौन से इसमें जो खनिज पदार्थ हैं उनके बारे में पूछा जाता है। किस कारण से मिट्टी का रंग पीला होता है, लाल होता है और कौन से फसल के लिए उपयुक्त है। तो चलिए जानते हैं। तो छत्तीसगढ़ में याद रखना है सभी को पांच प्रकार की मिट्टी पाई जाती है, मुख्य रूप से पांच प्रकार की मिट्टी। सबसे पहला मिट्टी हम देखेंगे काली मिट्टी, जिसको हम कन्हार मिट्टी के नाम से जानते हैं या भर्री और रेगुर के नाम से भी जानते हैं। कन्हारी मिट्टी, भर्री और रेगुर याद रखना है, ये काली मिट्टी है। और काली मिट्टी, इसका जो काला रंग होता है वो फेरिक टाइटेनियम के कारण होता है। फेरिक टाइटेनियम जो पदार्थ है जिसके कारण ये मिट्टी काली होती है। और इसमें सबसे अधिक जल धारण की क्षमता होती है, ये भी याद रखना है, ये क्वेश्चन भी बनता है, जल धारण की क्षमता। और काली मिट्टी जो है कपास के लिए उपयुक्त होता है, ये सभी को पता होगा। बेसाल्ट नामक आग्नेय चट्टान के विदरिंग से बनता है, ये याद रखना है, बेसाल्ट नामक आग्नेय चट्टान के विदरिंग से काली मिट्टी का निर्माण होता है। और इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और ह्यूमस की मात्रा कम होती है, ये लाइन भी इंपॉर्टेंट है। नाइट्रोजन, फास्फोरस और ह्यूमस की मात्रा कम होती है। यह मिट्टी बेसिक प्रकृति का होता है, क्षारीय होता है और इसमें चीका या क्ले की मात्रा सर्वाधिक होती है। ये एग्जाम में आ भी चुका है कि चीका और क्ले की मात्रा सर्वाधिक कौन सी मिट्टी में होती है, तो आपको याद रखना है काली मिट्टी। इसका विस्तार देखें तो ये पंडरिया, मुंगेली, कवर्धा, रायपुर, राजिम, कुरुद, महासमुंद, राजनांदगांव, अंबिकापुर, रामानुजगंज आदि में इसका विस्तार है।
और फसल के लिए उपयुक्त तो बोलें तो ये गेहूं, चना और तिलहन फसलों के लिए, दालों के लिए और मुख्य रूप से कपास और गन्ने के लिए प्रसिद्ध है। ये कपास और गन्ना की खेती इसमें बहुत अच्छे से होती है। इसके अलावा सोयाबीन भी है, याद रखना है। और सेकेंड मिट्टी है लाल पीली मिट्टी। यह जो है छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक पाया जाता है और लगभग 50 से 55 परसेंट माना जाता है, ये पाया जाता है, या 55 से 60 बोल सकते हैं। 55 परसेंट आप याद रखेंगे लाल पीली मिट्टी छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक होता है। इसका स्थानीय नाम मटासी है, है ना। लाल पीली मिट्टी को मटासी भी कहते हैं और ये फर्स्ट नंबर की मिट्टी यानी सबसे ज़्यादा सर्वाधिक पाई जाने वाली मिट्टी है छत्तीसगढ़ में। इसका जो प्रकृति है अम्लीय क्षारीय दोनों प्रकार का होता है और गोंडवाना और कड़प्पा चट्टानों से निर्माण होता है इसका। लाल पीली मिट्टी का निर्माण होता है गोंडवाना और कड़प्पा चट्टानों से या ग्रेनाइट के शिस्ट से। ठीक है, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इसके बारे में। इसका जो पीला रंग होता है, पीला रंग होता है फेरिक ऑक्साइड के कारण। लाल पीली मिट्टी का जो पीला रंग है फेरिक ऑक्साइड, और इसको एफ ई थ्री प्लस से प्रदर्शित करते हैं, ferric oxide F E three plus, याद रखना है। और जो लाल रंग होता है वो होता है फेरस ऑक्साइड के कारण, F E two plus ferrous और F E three plus ferric, F E three O four और ये F E two plus O three, ऐसा इसका फार्मूला होता है फेरस ऑक्साइड और फेरिक ऑक्साइड का, है ना। फेरिक ऑक्साइड यानी कि F E three plus O four और फेरस ऑक्साइड यानी F E two plus O three. यदि मटासी और कन्हार मिट्टी एक साथ मिलाया जाए तो वो बन जाता है डोरसा। कभी-कभी क्वेश्चन बनता है कि डोरसा मिट्टी कौन-कौन से मिट्टियों का मिश्रण है, तो याद रखना है मटासी और कन्हार। मटासी मतलब जो लाल पीली मिट्टी है और कन्हार यानी जो काली मिट्टी है। तो लाल पीली मिट्टी और काली मिट्टी को मिला दें तो कभी-कभी ये डोरसा मिट्टी हो जाएगा। तो कभी-कभी क्वेश्चन आता है कि छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक मिट्टी पाई जाती है और ऑप्शन में आपको लाल पीली मिट्टी नहीं दिया रहेगा, उसके जगह डोरसा रहेगा, तो ये आपको टिक करके आना है। ऐसा क्वेश्चन आ भी चुका है। और लाल पीली मिट्टी में चूने की मात्रा सर्वाधिक होती है, याद रखना है। और फसल इसमें बोले तो मुख्य ये धान के लिए उपयुक्त फसल है और धान के फसल, और ये जो है मैदानी इलाका में है ज़्यादातर लाल पीली मिट्टी हमारे छत्तीसगढ़ के। और आप देखेंगे इधर जांजगीर चांपा तरफ और बिलासपुर, इधर अपने महासमुंद जिले और रायपुर, इस क्षेत्र में जो है सर्वाधिक है ये। इसीलिए आप देखे होंगे छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक धान का पैदावार जांजगीर चांपा जिले में होता है और यही मिट्टी है लाल पीली जो कि धान के लिए उपयुक्त है। आगे देखते हैं लाल दोमट मिट्टी।
रेड लोम सॉइल। इसका प्रकृति होता है अम्लीय। लाल दोमट मिट्टी का प्रकृति है अम्लीय। क्ले की मात्रा अधिक होती है इसमें भी, है ना। काली मिट्टी में हम लोगों ने देखा था क्ले की मात्रा या चीका की मात्रा अधिक होती है, तो सर्वाधिक काली मिट्टी याद रखना है और इसमें भी अधिक होती है क्ले की मात्रा। इसका विस्तार है सुकमा के जो कोंटा तहसील है और दंतेवाड़ा, मतलब कोंटा और दंतेवाड़ा में ये फैला हुआ है, सुकमा जिला और दंतेवाड़ा में। ये क्वेश्चन आ भी चुका है। इसका निर्माण देखें तो नीस और डायोराइट्स चट्टान से होता है। नीट और डायोराइट चट्टान से इसका निर्माण होता है। याद रखना है लाल दोमट मिट्टी का। तो इसमें से मुख्य दो ही पॉइंट बनता है कि ये कहाँ विस्तार है और इसका निर्माण किससे होता है। चौथे नंबर का मिट्टी है लाल बलुई मिट्टी। बलुई मतलब रेतीली, रेत है इसमें, रेतीली मिट्टी भी बोलते हैं इसको स्थानीय भाषा में, या टिकरा मिट्टी बोल देते हैं। Red sandy soils English name है और इसे टिकरा मिट्टी भी कहते हैं और बस्तर के ढलानों में पाया जाता है। ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है कि बस्तर के ढलानों में कौन सी मिट्टी पाई जाती है, तो टिकरा मिट्टी याद रखना है, जिसको लाल बलुई के नाम से जानते हैं। और ये दूसरे नंबर की मिट्टी है छत्तीसगढ़ की। छत्तीसगढ़ में ये दूसरे नंबर की मिट्टी है और ये तीस परसेंट क्षेत्र में फैला हुआ है लाल बलुई मिट्टी, और पूरे बस्तर संभाग में ये फैला है, है ना। लाल बलुई मिट्टी कभी-कभी क्वेश्चन भी बनता है कि बस्तर संभाग में कौन सी मिट्टी, तो लाल बलुई मिट्टी। और ये मोटे अनाज के लिए उपयुक्त है। मोटे अनाज जैसे कि धान, धान बोलता हूँ, कोदो कुटकी है, ज्वार बाजरा है और आलू तिलहन का उपज होता है इसमें, है ना। ज्वार, कोदो कुटकी, बाजरा, आलू, तिलहन आदि फसल इसमें उगाया जाता है। अगला है लेटेराइट मिट्टी। लेटेराइट मिट्टी को हम मुर्मी मिट्टी बोलते हैं, भाठा मिट्टी बोलते हैं। इसका स्थानीय नाम है ये मुर्मी और भाठा मिट्टी, यानी मुरुम युक्त छोटे छोटे पत्थरों के साथ ये होता है। कभी ये क्वेश्चन आ चुका है कि मुरुम युक्त छोटे छोटे पत्थरों के साथ जो रहता है उस मिट्टी को क्या कहते हैं, तो ये याद रखना है लेटेराइट मिट्टी। इसका प्रकृति बेसिक होता है, क्षारीय होता है और ये जसपुर क्षेत्र में पाया जाता है, जसपुर पाट क्षेत्र में पाया जाता है। और इसे भवन निर्माण मिट्टी भी कहते हैं क्योंकि इससे भवन का निर्माण किया जाता है, है ना। जो आप सीमेंट से जो मसाला तैयार करते हैं रेती के साथ, तो वही है मुर्मी, मुरुम या भाठा मिट्टी, तो इससे भवन निर्माण मिट्टी भी कहा जाता है, याद रखना है। और यह उपयुक्त है मोटे अनाज के लिए या चाय बगानी फसलों के लिए या बागवानी के लिए। आपको पूछा जाए कि बागवानी फसल के लिए उपयुक्त मिट्टी क्या है, तो आपको बताना है लेटेराइट मिट्टी। लेटेराइजेशन संबंधित है मिट्टी से, तो कभी-कभी क्वेश्चन आता है कि मिट्टी से लेटेराइजेशन किससे संबंधित है, ऑप्शन में आपको दे देगा मिट्टी, पत्थर, जो भी है, चार पांच ऑप्शन मिलेगा आपको, तो उसमें आपको देना है मिट्टी, आंसर लेना है।
मिट्टी का क्रम पूछ देता है और ये सरगुजा क्षेत्र में हम देखते हैं तो मिट्टी का क्षेत्र, मिट्टी का जो क्रम है सरगुजा क्षेत्र में टिकरा, छावर, गाद छावर, बाहरा, मतलब ऊपर से नीचे की ओर ढलान। तो याद रखना है सरगुजा क्षेत्र में पहला टिकरा ऊपर की ओर, फिर छावर, फिर गाद छावर, फिर बाहरा, है ना। इसको रट लीजिए, टिकरा, छावर, गाद छावर, बाहरा। और बस्तर क्षेत्र की बात करें तो इसमें मरहान, टिकरा, माल गभार, मरहान, टिकरा, माल गभार। मरहान को मठार भी बोलते हैं और माल को बाड़ी, ये याद रखना है। तो मरहान, टिकरा, बाड़ी, गभार, ऐसा आंसर लिया जा चुका है पीएससी में, एग्जाम में दो बार आ चुका है। और इसको माना भी जाता है टिकरा, मठार, माल, गभार। मान लो ये सीरीज आपको नहीं मिलता है ऐसा, तो इस क्रम को आपको मारना है आंसर टिकरा, मठार, माल, गभार, है ना। टिकरा को पहले कर देंगे, मरहान को सेकंड नंबर में। और ये आंसर लिया जा चुका है कि मरहान, टिकरा, बाड़ी और गभार ये आ चुका है। यदि ऐसा ऑप्शन न मिले तो टिकरा पहला दिया रहे और मरहान सेकंड में दिया रहे, तब ये ऑप्शन आपको लेना है, ठीक है। और एक बार क्वेश्चन आ चुका था कि परिया क्या होता है, परिया, तो उसमें आपको लेना है जिसमें खेती न की जा सके। जानते हैं जहाँ पे घास वगैरह उगा रहता है और हम खेती नहीं करते हैं, वो जगह परिया कहलाता है। इस तरह से हम लोगों ने आज देखा छत्तीसगढ़ का मिट्टी। आगे इसको मैं अपने मैप बनाया हूँ, उस पर फिर से आपको लास्ट में बता दे रहा हूँ। देखिए किस प्रकार से ये जशपुर क्षेत्र में है लेटराइट मिट्टी, देख पा रहे हैं आप। और लाल पीली मिट्टी ये पूरा छत्तीसगढ़ में फैला हुआ है, ज़्यादातर मैदानी इलाका में है इस क्षेत्र में। और काली मिट्टी इधर है ज़्यादातर चिल्फी घाटी क्षेत्र में, और यहाँ पे आपको मिलेगा, है ना, जो धमतरी गरियाबंद के आसपास है। और लाल बलुई मिट्टी पूरा बस्तर संभाग इससे घिरा हुआ है और बस्तर के ढलानों में ये पाया जाता है। लाल दोमट मिट्टी की बात करें तो ये आपको सुकमा और दंतेवाड़ा जिले के जो सुकमा का जो कोंटा तहसील है और दंतेवाड़ा, उसमें उस क्षेत्र में आपको मिलेगा लाल दोमट मिट्टी। तो ये था छत्तीसगढ़ का मिट्टी। धन्यवाद।